Hi friends, you all know that recently I fractured my foot. तो आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बारे में जो कि रिमूवेबल plaster है फ्रैक्चर्ड फीट पे लगाने के लिए, और इसे लगाते ही आप fracture होने के बाद भी चल फिर सकते हो। आपने रिसेंटली बहुत सारे एक्टर्स, सुपरस्टार्स को ये डिफरेंट टाइप का कास्ट स्पोर्ट करते हुए देखा होगा अपने फ्रैक्चर्ड हाथ पे या फिर पैर पे। मुझे इस टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ नहीं पता था क्योंकि मेरा fracture दिल्ली में हुआ और वहाँ पे मेरे पेरेंट्स मुझे एक नॉर्मल ऑर्थोपीडिक हॉस्पिटल में लेकर गए, जहां मुझे बहुत ही नॉर्मल तरीके से plaster चढ़ाया गया। ये रेगुलर ब्लू plaster चढ़ाने के बाद मैं जैसे तैसे फ्लाई करके मुंबई वापस आ गई। आप लोगों ने मेरा वो वीडियो भी देखा होगा। लेकिन मुंबई वापस आते ही मेरा पैर स्वेल होना शुरू हो गया, ब्लैक एंड ब्लू पड़ना शुरू हो गया and I immediately rush to my orthopedician in Mumbai who treats a lot of hi fi people. उन्होंने मेरा एक्सरे चेक किया तो बताया कि मुझे एक नहीं बल्कि दो हेयरलाइन फ्रैक्चर्स हुए हैं और इसकी रिकवरी टाइम जो है वो कम से कम ढाई से तीन महीना है। अब ये जो नीला plaster आप देख रहे हो ना, जनरली जो लोगों को चढ़ा दिया जाता है पैर पे, इसमें तो मैं ढाई तीन महीना नहीं निकाल सकती थी because इसमें अंदर इतनी एचिंग होती है, इसमें खुजली आती है और ये बहुत ही अनकंफर्टेबल plaster है जिसमें आप चल भी नहीं सकते हो, आपका बैलेंस नहीं बनता है पैर पे चलते हुए और इस पर आप वज़न नहीं डाल सकते हो। सो मैंने डॉक्टर को बोला मुझे कोई और सोल्यूशन दो, तो उन्होंने कहा पहले मुझे ये तो रिमूव करना ही पड़ेगा क्योंकि तुम्हारा पैर बहुत स्वोलन हो चुका है, so we have to cut this plaster. तो आप देख सकते हो कि उन्होंने कैसे ये आते ही दिल्ली वाला plaster जो था उसे रिमूव किया और फिर उन्होंने मुझे बताया कि इसे हटाने के बाद वो मुझे एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का plaster दे सकते हैं जो अभी तक सिर्फ हाई प्रोफाइल लोग और सेलिब्रिटीज़, एक्टर्स, सुपरस्टार्स, बिजनेसमैन पहन रहे हैं क्योंकि उनका काम नहीं रुक सकता है। मैंने बोला भाई मुझे भी यही वाला plaster चाहिए, तो उन्होंने बताया कि ये टेक्नोलॉजी इंडिया में अभी सिर्फ एक ही कंपनी ने इंपोर्ट करनी शुरू की है। It's a German technology plaster जो कि रिमूवेबल है। आप नहाते वक्त इसको हटा सकते हो, खुजली आए तो हटा सकते हो, आइसिंग कर सकते हो, दवाई लगा सकते हो। और रिसेंटली आपने देखा होगा कि लारा दत्ता ने इसे स्पोर्ट किया था। तो मैंने डॉक्टर से कहा मुझे यही plaster पहनना है। अगली सुबह इस कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव मेरे शू साइज का plaster मेरे घर पर लेकर आए और उन्होंने मुझे समझाया कि इसकी टेक्नोलॉजी क्या है और ये रिमूवेबल plaster पहना कैसे जा सकता है। आप देख सकते हो जिस पैर में मेरा fracture हुआ है वो पैर इन्होंने सबसे पहले इस plaster वाले पाउच में डाला। अब इसके अंदर ना एक ऐसा मटेरियल था जो कि बबल रैप जैसा होता है और उसमें छोटी-छोटी बॉल्स, गोलियां होती हैं ना, वो लूज गोलियां थी जो बाद में plaster बन जाती हैं। That's right. So after wearing the plaster pouch you have to put it in this cast और उसके ऊपर ये एक और ढक्कन जैसी चीज़ है जो लगानी पड़ती है to give the support and then you have to strap it up properly. इसका पूरा प्रोसीजर है स्टेप बाय स्टेप जो इन्होंने मुझे बताया। पहला स्ट्रैप कौन सा लगाना है, फिर दूसरा कौन सा लगाना है, फिर तीसरा स्ट्रैप कौन सा लगाना है। And after you do this then you actually vacuum the air out of this plaster ताकि अंदर जो वो बॉल्स हैं उनमें से सारी हवा निकल के वो पत्थर जैसा हो जाता है, plaster बन जाता है।
ठाणा my removable cast is ready जिसे पहन के मुझे अगले तीन महीने निकालने हैं। fracture के एक दिन बाद मैं अपने पैर पर चल पा रही थी। I could not believe this technology you guys it's amazing you know in representative ने मुझे बताया कि अक्षय कुमार इसे मंगवा चुके हैं और वो पहन चुके हैं। हमें नहीं पता चला उन्हें कब पैर का fracture हुआ। सलमान खान अपने लिए, अपने दोनों भाइयों के लिए, डेजी शाह के लिए ये कास्ट मंगवा चुके हैं और बहुत सारे एक्टर्स अब इस टेक्नोलॉजी को जानने के बाद, बिकॉज उनकी स्पीड नहीं रुक सकती है, काम उन्हें करना ही पड़ता है, तो इसके लिए ऑप्ट कर रहे हैं। ये बहुत कम ऑर्थोपेडिक्स को भी पता है, बट ये टेक्नोलॉजी अमेजॉन पे भी अवेलेबल है क्योंकि एक ही कंपनी से इंडिया में इंपोर्ट करती है, तो आप जाके चेक कर लेना। अगर किसी को भी आपके नियर एंड डियर वंस को fracture हुआ है, भगवान ना करे, प्लीज़ उन्हें ये टेक्नोलॉजी के बारे में बताओ ताकि वो अपने पैरों पर खड़े होके चल सकें। हालांकि ये कास्ट ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का आया, बट इट्स वर्थ इट क्योंकि अपेरेंटली इसमें फिजियोथेरेपी की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो अच्छा था तो like and share and pray for my speedy recovery. Love you all, bye.